Hello friends, welcome to my YouTube channel knowledge and education adda. दोस्तों, हम BTC या Deled first semester maths को पढ़ रहे थे, जिसमें हमने chapter वन से लेके chapter इलेवन तक का यूनिट या chapter Complete कर लिया है। तो आज हम पढ़ेंगे chapter ट्वेल्व, जिसका नाम है त्रिभुज, आयत, वर्ग एवं वृत्त की अवधारणा तथा इनके अंगों की जानकारी। यानी इन सब के बारे में हमें आज जानकारी कलेक्ट करनी है, तो फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमको सॉल्व करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि ट्रायंगल क्या होता है, यानी त्रिभुज क्या होता है। तो तीन भुजाओं से घिरी आकृति को हम त्रिभुज कहते हैं और त्रिभुज में वैसे तीन शीर्ष होती हैं और तीन भुजाएँ होती हैं और तीन कोण होते हैं, यानी जिसमें तीन तीन चीज़ें आपको मिल जाएँ तो वो त्रिभुज हो गया। तो त्रिभुज के तीन अंग होते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो भुजाओं की, यानी आर्म, तो जिन तीन सरल रेखाओं से समतल घिरा होता है उस तीनों सरल रेखाओं को हम त्रिभुज की भुजाएं कहते हैं। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, ए बी सी हमारा क्या है, एक त्रिभुज है जिसमें A B, B C, C A, ये क्या है, इनकी भुजाएं हैं त्रिभुज की। ये जो हमारी साइड्स दिख रही हैं आपको, ये सभी क्या है, त्रिभुज की भुजाएं हैं। तो इस प्रकार से हम त्रिभुज की भुजाओं के बारे में जान गए। अब हम जानते हैं कि बेस किसे कहते हैं, यानी आधार क्या होता है। तो त्रिभुज की वह भुजा जिस पर क्या होती है, त्रिभुज खड़ी होती है, त्रिभुज खड़ा होता है, उसे त्रिभुज का आधार कहते हैं। यहाँ पर बीसी क्या है, वो त्रिभुज का एक आधार है। इसी प्रकार हम कहें कि शीर्ष किसे कहते हैं, यानी वर्टिकल एंगल क्या होती है, तो त्रिभुज की आधार भुजा के सामने का कोण जो होता है वह शीर्ष कोण कहलाता है। जैसे इस वाले डायग्राम में जो आप एंगल ए देख रहे हैं, ये जो एंगल है वो हमारा क्या है, उसका वर्टिक वर्टिकल एंगल है। इसे हम एंगल ए या फिर एंगल बी ए सी या एंगल सी ए बी भी बोल सकते हैं। अब हम बात करते हैं आधार कोण की, तो त्रिभुज के आधार के दोनों सिरों पर बने कोणों को हम त्रिभुज के आधार कोण कहते हैं। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं कि यहाँ पर जो हमारा एंगल बी और एंगल सी है, ये क्या है, त्रिभुज का एक आधार कोण है। और इसी के साथ ही जो एंगल ए है वह क्या है, त्रिभुज का शीर्ष कोण है। तो इसी टाइप एंगल्स के बारे में जाना। अब हम बात करते हैं त्रिभुज की माध्यिका किसे कहते हैं, यानी मीडियन ऑफ ट्रायंगल। तो वह सरल रेखा जो त्रिभुज के किसी शीर्ष को उसके सामने की भुजा के मध्य बिंदु से मिलाते हैं माध्यिका कहलाती है। यहाँ पर जो माध्यिका है वह एडी है। तो ये बीच में जो डिवाइड करे त्रिभुज को उसे हम कहते हैं उसकी माध्यिका है। और त्रिभुज की ऊंचाई कैसे ज्ञात करते हैं, तो त्रिभुज के किसी शीर्ष से उसके सम्मुख भुजा पर खींचा गया लंब उस त्रिभुज का क्या कहलाता है, ऊंचाई कहलाता है। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो भी भुजा है हमारी, यहाँ त्रिभुज की जो ऊंचाई है वह क्या है, एडी है। ये जो ऊपर वाला पोर्शन है यहाँ पर क्या होगा, ये जो भुजा है ये त्रिभुज की भुजा ही क्या है, उसकी लंबाई है। तो इस तरह से हम त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात कर लेते हैं, यानी हाइट ऑफ अ ट्रायंगल।
अब हम बात करते हैं कि त्रिभुज में और भी कई चीज़ें होती हैं, जैसे त्रिभुज का बहिष्कोण होता है। तो exterior angle of a triangle क्या होता है? तो किसी त्रिभुज की किसी एक भुजा पर बनी किरण से दूसरी भुजा के साथ बाहर की ओर बने कोण को हम बहिष्कोण कहते हैं। यहाँ पर अगर हम इसमें ऐसे देख करके बात करें तो त्रिभुज के बाहर जो भी कोण बनता है उसे हम उसका बहिष्कोण कहते हैं। जैसे यहाँ पर इसका बहिष्कोण इधर होगा, ऐसे इस वाले में इसका बहिष्कोण यहाँ पर होगा। तो ये जो तीनों आप देख रहे हैं ये सभी त्रिभुज के क्या हैं, बहिष्कोण हैं। अब हम पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रायंगल्स, यानी कि त्रिभुजों का वर्गीकरण या त्रिभुज का वर्गीकरण। तो भुजाओं के आधार पर त्रिभुज का पहले हम वर्गीकरण देखेंगे। तो सबसे पहला हमारा क्या है, विषमबाहु त्रिभुज यानी स्केलन ट्रायंगल। तो जिस त्रिभुज की तीनों भुजाओं की लंबाई अलग-अलग होती है यानी विषम होती है, उसे हम विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। जैसे कि आप डायग्राम में देख रहे हैं, ए बी सी हमारी क्या है, एक विषमबाहु त्रिभुज है जिसमें ए बी भुजा की लंबाई छोटी दिख रही है और बी सी की थोड़ी बड़ी सबसे दिख रही है और ए सी उससे थोड़ी छोटी। तो तीनों भुजाओं की जो लंबाई है वो अलग-अलग है, इसकी वजह से यह क्या हमारा विषमबाहु त्रिभुज है। अब हम बात करेंगे समद्विबाहु त्रिभुज यानी कि आइसोसेलेस ट्रायंगल्स क्या होता है कि जिस त्रिभुज की दो भुजाओं की लंबाई क्या होती, बराबर होती है, उसे हम समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। जैसे कि इस डायग्राम में आप देख रहे हैं कि ए बी सी में यहाँ पर ए बी और ए सी ये दोनों ही त्रिभुज की क्या है, बराबर भुजाएं हैं, जिसके कारण यहाँ पर आप देख रहे हैं बराबर से ही अब यहाँ पर मार्क भी किया गया है। तो ये क्या है, त्रिभुज की हमारी बराबर भुजाएं हैं और ऐसा त्रिभुज हमारा समबाहु समद्विबाहु त्रिभुज कहलाता है। और समबाहु क्या होता है, जिसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं यानी इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसमें त्रिभुज एबीसी में यहाँ पर ए बी, बी सी और ए सी तीनों ही त्रिभुज की भुजाएं क्या हैं, बराबर हैं, इसलिए यह हमारा समबाहु त्रिभुज है। अब हम त्रिभुज की और भी प्रकार की बात करेंगे। ये है हमारा त्रिभुज के कोणों के आधार पर वर्गीकरण। तो on the basis of angles, तो एंगल्स के आधार पर कैसे होता है, तो सबसे पहले हमारा होता है न्यून कोण त्रिभुज। तो जिस त्रिभुज के तीनों कोण क्या होते हैं, न्यून कोण। न्यून कोण का मतलब नब्बे से कम होते हैं, तो उस त्रिभुज को हम क्या बोलते हैं, एक्यूट एंगल ट्रायंगल यानी कि न्यून कोण त्रिभुज कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझ लीजिएगा कि जिस त्रिभुज की जो तीनों भुजाओं के जो कोण होते हैं वो नब्बे से कम होते हैं, उसे न्यून कोण त्रिभुज कहते हैं। समकोण त्रिभुज का मतलब कि जिस कोण का जो एक कोण होता है वो 90 डिग्री हो यानी समकोण हो, उसे हम क्या बोलते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल यानी समकोण त्रिभुज कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं त्रिभुज एबीसी में एंगल बी जो है हमारा 90 डिग्री का है, इसीलिए ये हमारा क्या है, समकोण त्रिभुज है। बाकी जो एंगल्स हैं उनका एडिशन 90 होगा, लेकिन वो अकेला 90 नहीं हो सकता, इसीलिए ये हमारा क्या होगा, समकोण त्रिभुज होगा। अब हम बात करेंगे अधिक कोण त्रिभुज की।
यानी ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। तो जिस त्रिभुज का एक कोण अधिक हो, आ, मतलब एक कोण जो है वो अधिक कोण होता है, यानी नब्बे से ज़्यादा होता है, तो उसे हम अधिक कोण त्रिभुज कहते हैं। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, तो त्रिभुज एबीसी क्या है, हमारा अधिक कोण त्रिभुज है। अब हम कुछ यहाँ पर जो है ज्यामितीय तथ्यों के बारे में बात कर, करते हैं, यानी कि ज्योमेट्रिकल फैक्ट्स के बारे में। तो त्रिभुज भुजाएँ जो होती हैं वो निम्न दशाओं में बराबर हो सकती हैं, जैसे समद्विबाहु त्रिभुज की दो भुजाएँ तथा समबाहु त्रिभुज की सभी भुजाएँ क्या होती हैं, बराबर होती हैं। जैसा कि उनके नाम से ही क्लियर है कि समद्विबाहु यानी दो भुजाएँ बराबर हो, समबाहु यानी सभी भुजाएँ समान होती हैं। और आयत, वर्ग, समांतर चतुर्भुज तथा समचतुर्भुज की आमने सामने की जो भुजाएँ होती हैं वह बराबर होती हैं, जबकि वर्ग और समचतुर्भुज भुज की जो भुजाएँ होती हैं वो सभी भुजाएँ बराबर होती हैं। तो ये भुजाओं के बारे में थोड़ी सी जानकारी है, आप इसे नोट डाउन कर सकते हैं। और दो सर्वांगसम त्रिभुजों की संगत भुजाएँ जो होती हैं वह अलग-अलग बराबर होती हैं। सर्वांगसमता का जो नियम है ये अभी आप नेक्स्ट सेमेस्टर में सेमेस्टर में आप पढ़ेंगे। यहाँ पर जो है बस आप उसके बारे में जानिए कि सर्वांगसम त्रिभुज जो होती हैं उसमें अलग-अलग भुजाएँ जो होती हैं उनकी बराबर होती हैं। तो और भुजाओं की दशाओं में छोटा और बड़ा कैसे होता है, तो किसी त्रिभुज के कोणों के बड़े या छोटे होने पर उनकी भुजाएँ भी बड़े या छोटे होती हैं। कहने का मतलब है कि मान लीजिए हमारा अगर ये ट्रायंगल है तो आपको पता है कि यहाँ पर जो होता है हमारा 90 डिग्री है, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, तो राइट एंगल ट्रायंगल में ये वाला एंगल सबसे बड़ा है, तो इसकी वजह से ये वाली भुजा भी सबसे बड़ी होगी। इसके सामने वाली भुजा क्या हो रही है हमारी, ये जो होती है इसको हम कर्ण बोलते हैं यानी हाइपोटेन्यूज बोलते हैं। ये जो भुजा होगी सबसे बड़ी होगी क्योंकि इसके सामने वाला जो कोण है वो सबसे बड़ा है। यानी किसी भी त्रिभुज में अगर उसकी भुजा सबसे छोटी होगी तो उसके सामने का कोण भी सबसे छोटा होगा, या उसका उल्टा भी बोल सकते हैं कि अगर कोण सबसे छोटा है तो उसके सामने वाली भुजा जो होगी वो सबसे छोटी होगी। अब हम निम्न दशाओं के दशाओं में कोण कैसे बराबर होते हैं वो भी देखते हैं। तो शीर्षाभिमुख कोण हमेशा बराबर होते हैं और संगत कोण भी बराबर होते हैं। यदि दो समांतर रेखाओं को हम तिर्यक रेखा पर काटते हैं तो उनके संगत कोण क्या होते हैं, आपस में बराबर होते हैं। देखिए शीर्षाभिमुख कोण क्या होता है, जो ऐसे होता है, यहाँ पर जो आमने सामने के कोण होते हैं वो शीर्षाभिमुख कोण होते हैं। और यहाँ पर तिर्यक रेखा का मतलब ये वाली जो रेखाएं होती हैं तो उसमें ये और ये वाला जो एंगल होता है वो आपस में एक होता है। एकांतर कोण इसी को ही कहते हैं। तो एकांतर कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं यदि दो समांतर रेखा को तिर्यक रेखा काटती है तो। और समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज के बराबर भुजाओं के सामने के कोण बराबर होते हैं और समबाहु त्रिभुज के कोण बराबर होते हैं क्योंकि उनकी सभी भुजाएं बराबर हैं तो वो भी बराबर ही होंगे। और निश्चित मापों के कोणों में बराबर कोण जोड़ने या घटाने पर हमें जो है वो परिणामी कोण प्राप्त होता है, यानी कि जो रिजल्टेंट है वो प्राप्त होता है और दो सर्वांगसम त्रिभुजों के कोण, संगत कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो ये कुछ तथ्य हैं, अभी इनके, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आप लगाएँगे तो समझ जाएँगे कि कहाँ क्या क्या आया है। और मैंने कुछ चीज़ें समझा भी दी हैं तो आप समझ गए होंगे। यहाँ पर त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए एक फार्मूला है यहाँ पर। ये क्षेत्रफल तभी निकलेगा जब त्रिभुज की तीनों भुजाएँ क्या होंगी, अलग-अलग होंगी, यानी विषमबाहु त्रिभुज के लिए ये वाला फार्मूला आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वाला जो है हमारा यहाँ पर फार्मूला निकलेगा। ये होता है त्रिभुज का परिमाप, एस को हम परिमाप कहते हैं, और त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है under root of S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। और ये वाला क्वेश्चन जो है अभी हम सॉल्व करेंगे तो समझ जाएँगे कि कैसे ये वाला क्वेश्चन सॉल्व हुआ है। तो यहाँ पर ऐसे ही फॉर्मूला अप्लाई होता है। तो पहले एस की वैल्यू फाइंड करनी होती है, जिसे हम त्रिभुज का परिमाप कहते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर क्षेत्रफल निकालते हैं। फिर त्रिभुज की कुछ विशेषताएँ होती हैं कि यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाएँ बराबर ना हो तो बड़ी भुजा के सामने का कोण छोटी भुजा के सामने के कोण से बड़ा होता है। जैसे मान लीजिए कि कोई त्रिभुज है, ठीक है, ये हमारा त्रिभुज है, अब इसकी दो भुजाएँ मान लीजिए ये आपस में बराबर नहीं है, मान लीजिए ये वाली भुजा और ये भुजा बराबर नहीं है, तो इनमें जो बड़ी भुजा होगी उसके सामने का कोण छोटी भुजा के सामने के कोण से बड़ा होगा, तो जो भुजा बड़ी होगी उसके सामने का कोण बड़ा होगा। बस बात यही पे है कि जो बड़ी भुजा होगी उसका कोण बड़ा होगा, जो छोटी भुजा होगी उसका कोण छोटा होगा। यहीं पर इसके बारे में इसमें यही विशेषता बताई गई है। और यदि किसी त्रिभुज के दो कोण असमान हैं तो बड़े कोण के सामने की भुजा छोटे कोण के सामने की भुजा से बड़ी होती है, फिर से वही बात बोली गई है। और यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाओं का योगफल सदैव जो होता है वो तीसरी भुजा से क्या होता है, बड़ा होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, यूपी टेट में ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि आपको एक त्रिभुज दे देगा और तीनों के मान अलग-अलग दे देता है और बोलता है कि ये कौन सा ऐसा मान है जो त्रिभुज को या त्रिभुज बनाने में जो है वो सहायक होगा। तो यदि किसी त्रिभुज जो होती है वो जो त्रिभुज होगी उसकी दो भुजाओं का योग अगर तीसरी भुजा से बड़ा होगा तो इसका मतलब है कि वह हमारा त्रिभुज के बनने लायक है, वो जो भुजाएँ दी गई वो त्रिभुज बनाएँगी। और अगर वहाँ पर दो भुजा का योग तीसरी से बड़ा नहीं आएगा तो इसका मतलब है वहाँ पर जो भी आपकी भुजाएँ दी गई उनसे त्रिभुज नहीं बनाया जा सकता। समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है, यानी पाइथागोरस थ्योरम जो आपने देखा होगा, छोटे क्लासों में भी पढ़ा होगा कि जैसे ये ए बी सी है हमारा, यहाँ पर जो ए सी भुजा है इसका जो वर्ग होता है ये बाकी दो भुजाओं यानी बी सी का जो स्क्वायर है और ये प्लस जो ए बी का स्क्वायर है, इन दोनों के स्क्वायर के क्या होता है, बराबर होता है। अब त्रिभुज की दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड तीसरी भुजा के समांतर और लंबाई में उसका आधा होता है। जो उनका मध्य बिंदु होता है वो तीसरी भुजा के समांतर होता है और लंबाई में उसका आधा होता है। क्योंकि जो मध्य बिंदु है, जैसे यहाँ पर मान लीजिए एक मैंने ट्रायंगल बनाया, बीच में एक लाइन खींच दी, तो आधी भुजा और ये आधी भुजा, तो आधा ही तो होगा इसका, तो इसलिए जो भुजा होगी यहाँ पर वो आधी होगी।
अब त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से एक अन्य भुजा के समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा को उसके मध्य बिंदु पर प्रतिच्छेदित करती है। ये भी कुछ एक पॉइंट्स त्रिभुज के बारे में बताया गया है। अब हम आयत के बारे में बात करते हैं, यानी कि रेक्टेंगल क्या होता है। तो आयत एक समांतर चतुर्भुज होता है, यह एक समांतर चतुर्भुज का प्रकार है जिसका एक कोण 90 डिग्री का होता है। अर्थात आयत में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, इसकी सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं डायग्राम में, ये जो है हमारा आयत ए बी सी डी बना है, इसमें जो सम्मुख भुजाएं हैं वो बराबर हैं, यानी ए कोण ए बराबर कोण सी, कोण बी बराबर कोण डी, और सम आ, मतलब आ, जो सम्मुख भुजा मतलब ए डी बराबर बी सी और ए बी बराबर डी सी, और यहाँ पर जो सम्मुख कोण है वो भी बराबर होते हैं। तो यहाँ पर चारों भुजाओं का जो योग होता है, मतलब चारों कोणों का, वो 360 होगा और सभी कोणों का मान जो है वो 90 होता है, समकोण होता है। तो इसी टाइप से जो है यहाँ पर आयत के बारे में बताया गया है। और दूसरी बात, यहाँ आयत के जो विकर्ण होते हैं वो परस्पर समद्विभाजित करते हैं, यानी ये जो आयत हमारा यहाँ पर दिया गया है, इसके जो भी विकर्ण होंगे ये आपस में जहाँ पर मिलेंगे वो एक दूसरे को दो भागों में बांटेंगे, यानी एक भाग आपका ये हो जाएगा और एक भाग आपका ये हो जाएगा। अब हम ऐसे ही वर्ग की बात करें तो ये भी एक क्या होता है हमारा, आ, वर्ग भी एक समांतर चतुर्भुज में ही आता है। ये एक टाइप का आयत ही होता है जिसकी दो क्रमागत भुजाएं बराबर होती हैं, यानी वर्ग में क्या होता है, चारों भुजाएं बराबर होती हैं और प्रत्येक कोण समकोण होता है और विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं। बस यही अंतर है कि आयत में चारों भुजाएं नहीं बल्कि आमने सामने की भुजा बराबर होती है और वर्ग में जो होती है वो चारों भुजाएं बराबर होती हैं। बाकी प्रॉपर्टी यहाँ पर आयत से ही मैच करती है। वृत्त की बात करें तो वृत्त क्या होता है, एक समतल में कोई एक बिंदु इस प्रकार गतिमान हो कि समतल में दिए गए एक निश्चित बिंदु से उसकी दूरी सदा नियत रहती है, तो इस प्रकार के बिंदु को हम के जो पथ होता है उसे हम वृत्त कहते हैं। जैसे एक कोई हमने पॉइंट ले लिया और इस पॉइंट को हमने मान लीजिए केंद्र मान के इसके चारों ओर एक ऐसा गोला खींचा कि इस पॉइंट से जहाँ से भी हम दूरी चलेंगे वो बराबर दूरी होगी। ये जो भी दूरियां होंगी वो वृत्त के पथ की क्या होंगी, बराबर दूरियां होंगी। तो इस प्रकार की आकृति को हम वृत्त बोलते हैं। वृत्त में कई चीज़ें होती हैं, जैसे उसका केंद्र होता है, उसकी त्रिज्या होती है, उसकी परिधि होती है, उसका व्यास होता है। तो यहाँ पर आप डायग्राम में भी देख सकते हैं कि बिंदु ओ क्या है, यहाँ पर वृत्त का केंद्र है और वृत्त के केंद्र से वृत्त की प्रत्येक बिंदु की नियत दूरी को हम वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। जैसा कि अभी मैंने आपको दिखाया था कि यहाँ ओ पॉइंट से जो भी दूरी लेंगे हम इसके परिधि पर, वो सभी बराबर होंगी और इसे वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। और वृत्त पर स्थित ऐसे दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड जो वृत्त के केंद्र से होकर जाता है उसे हम वृत्त का व्यास कहते हैं। यानी कि कोई भी बिंदु जो वृत्त के केंद्र से होकर जाए, क्या कहेंगे, वृत्त का व्यास। जैसे ये भी व्यास हो गया, ये भी वृत्त का व्यास है क्योंकि उसके केंद्र से होके जा रहा है। इसके अलावा ये भी वृत्त का व्यास है, ये भी और ये भी। तो कई यहाँ पे इनफाइनाइट वृत्त के व्यास बन सकते हैं, लेकिन वो जाने चाहिए उसके केंद्र से होके। और जीवा क्या होती है, जीवा जो होती है वो वृत्त के केंद्र से होकर नहीं जाती है।
तो यहाँ पर वृत्त की माप अगर हम कहेंगे तो उसकी परिधि कहलाती है और वृत्त का व्यास जो होता है वो त्रिज्या का दो गुना होता है, यानी कि दो त्रिज्याओं को अगर हम जोड़ देंगे तो वृत्त का व्यास मिल जाएगा। अब वृत्त की जीवा और उसका चाप क्या होता है, यानी हम यहाँ पर कॉर्ड और उसके आर्क के बारे में बात करेंगे तो वृत्त के अभी पहले वाले चैप्टर में भी हमने वृत्त के मतलब बारे में देखा था कि उसमें कैसे वहाँ पर चाप हम कट करते हैं, लगाते हैं। तो यहाँ पर भी थोड़ा उसी के बारे में जानकारी है कि वृत्त के दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को वृत्त की हम जीवा कहते हैं और ऐसी जीवा को वृत्त के केंद्र से होकर जाए, जो जो उसके वृत्त के केंद्र से होकर जाए, उसे हम वृत्त का व्यास कहते हैं। तो अगर आपसे मैं कहूँ कि वृत्त का सबसे बड़ा जो जीवा होता है वो क्या होता है, तो उसका व्यास होता है, जो कि उसके केंद्र से होकर जाता है। तो किसी भी वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है, उसका व्यास होता है। तो ऐसे ही वृत्त की जीवा वृत्त को दो भागों में विभाजित करती है। एक होता है उसका बड़ा भाग और दूसरा होता है उसका छोटा भाग। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर जो वृत्त की एक जीवा बनाई गई है, इसमें ये जो है इसका बड़ा भाग है और जो नीचे वाला हिस्सा है वो उसका छोटा भाग है। यानी जीवा जो है वह वृत्त को दो भागों में बांटता है। फिर उसके बाद कहें यहाँ पर दूसरी बात कि प्रत्येक भाग को हम वृत्त का चाप कहते हैं और दो चाप, दोनों चाप रेखाखंड के विपरीत होते हैं। तो हम छोटे भाग को हम क्या बोलते हैं, लघु चाप, और बड़े भाग को हम जो दीर्घ भाग होता है उसे हम दीर्घ चाप कहते हैं। तो वृत्त के दो बिंदुओं को मिलाने वाला जो वक्र होता है वही चाप कहलाता है। वृत्त के जो दोनों बिंदुओं को मिलाए उसी को हम क्या कहते हैं, उसका चाप कहते हैं। यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये जो वृत्त बनी है इसमें आप देख रहे हैं कि इधर से एक चाप लगाया गया है और इधर से एक चाप लगाया है। तो ये बड़ा वाला दीर्घ चाप है और छोटा वाला लघु चाप है। और अर्धवृत्त और अर्धवृत्ताकार क्षेत्र क्या होता है, जब जीवा वृत्त का व्यास हो, जिन दो भागों में वृत्त इस जीवा के अंत बिंदु से बांटता है और वे बराबर होती हैं तो उसे अर्धवृत्त कहते हैं, यानी कि इसे हम सेमी सर्कल कहते हैं। मेन आधा जो भी वृत्त होता है उसे आप आधा बांट दीजिए तो वो क्या हो जाएगा, अर्धवृत्त हो जाएगा। अब कुछ वृत्त के बारे में और भी जानकारी देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर क्या है, संकेंद्रीय वृत्त। तो ऐसे वृत्त जिनके मतलब मान लीजिए दो वृत्त हैं जिनके केंद्र क्या हो, एक ही हो, तो उन्हें हम संकेंद्रीय वृत्त कहते हैं। अब हम केंद्रीय कोण किसे कहेंगे, तो वृत्त के, के केंद्र को हम शीर्ष मानकर केंद्र पर बना कोण ही वृत्त का केंद्रीय कोण कहलाता है। त्रिज्यखंड क्या होता है, जो वृत्त की दो त्रिज्याएँ होती हैं तो एक चाप से बनी बंद आकृति को हम त्रिज्यखंड कहते हैं। जैसे ये वृत्त है हमारा, ये उसका मान लीजिए हमने एक यहाँ पर चाप लगाया था, ठीक है, एक ऊपर से एक नीचे से, और एक जीवा जैसे मान लीजिए उसकी जो ऊपर वाली जो होगी वो लघु त्रिज्यखंड होगी, मतलब दीर्घ त्रिज्यखंड होगी, और नीचे वाली जो होगी वो लघु त्रिज्यखंड होगी। और छेदक रेखा किसे कहते हैं, यानी वह रेखा जिसके केवल दो भिन्न बिंदु वृत्त पर स्थित होते हैं उन्हें हम छेदक रेखा कहते हैं। केंद्र रेखा किसे कहते हैं, लाइन ऑफ सेंटर, तो वह रेखा जो दो या दो से वृत्तों के केंद्रों से होकर जाए उसे हम केंद्र रेखा कहते हैं। और कॉमन कॉर्ड किसे कहते हैं, उभयनिष्ठ जीवा। तो जब दो वृत्त एक दूसरे को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेदित करते हैं तो उन बिंदुओं से होकर जाने वाले रेखाखंड को हम वृत्त की उभयनिष्ठ जीवा कहते हैं, जब दो बिंदुओं पर वो प्रतिच्छेदित करते हैं। इसके अलावा वृत्त की कुछ और यहाँ पे प्रॉपर्टीज है। पहले तो ये क्या है कि वृत्त जो एक वृत्त का एक ही केंद्र होता है, और ये तो साधारण सी बात है, अगर एक वृत्त है तो एक ही केंद्र होगा। और एक वृत्त के अनंत व्यास तथा अनंत त्रिज्याएं होती हैं, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया भी था कि हम जो है व्यास ले करके कई सारा व्यास बना सकते हैं जो कि उसके केंद्र से होकर जाए, वो अनंत व्यास बन सकता है। मैंने अभी ये बात बोली भी थी और यही बात लिखी भी है इसमें। और जो वृत्त होती है, एक ही वृत्त में सभी व्यास तथा सभी त्रिज्याएं परस्पर समान होती हैं, अगर वो वृत्त एक ही है तब। और केंद्र जो होता है, केंद्र बिंदु और एक त्रिज्या एक निश्चित वृत्त को परिभाषित करते हैं। और कोई रेखा वृत्त को अधिक से अधिक दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेदित करती है। संकेंद्रीय वृत्त एक दूसरे को प्रतिच्छेदित नहीं करते हैं क्योंकि दोनों का केंद्र जो होगा वो समान होता है, और दो वृत्त एक दूसरे को अधिक से अधिक दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेदित कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि एक वृत्त ये है और एक वृत्त ये है, तो एक बिंदु ये हो गया और दूसरा बिंदु ये हो गया, दो से ज़्यादा बिंदु पर वो आपस में प्रतिच्छेदित नहीं कर सकती, यानी एक दूसरे को काट नहीं सकती हैं, तो बस दो ही बिंदु पर होता है। और अगर यही हमारा संकेंद्रीय वृत्त हो गया, मान लीजिए एक, एक वृत्त ये है, दूसरा वृत्त उसके अंदर बना है, दोनों का केंद्र जो है यहाँ बीच में है, तो इसकी वजह से यहाँ पर जो भी बनेगा कभी प्रतिच्छेदन हो ही नहीं पाएगा, तो इसीलिए कहा गया है संकेंद्रीय वृत्तों में प्रतिच्छेदन नहीं होता है। इसके अलावा यहाँ पर और भी ज्योमेट्रिकल फैक्ट्स बताए गए हैं कि वृत्त के सभी सभी व्यास क्या होते हैं, समांगी होते हैं, और केंद्र व्यासों का सर्वनिष्ठ बिंदु होता है, और वृत्त की सबसे लंबी जीवा वृत्त का व्यास होती है। वृत्त के दो बिंदु इसे दो भागों में बांटते हैं, उनमें से प्रत्येक भाग को हम चाप कहते हैं, और अर्धवृत्त में प्रत्येक कोण समकोण होता है। लघु चाप में बना कोण अधिक होगा और दीर्घ चाप में बना कोण जो होता है वो छोटा होता है। जैसे अगर मान लीजिए मैंने एक यहाँ पर वृत्त बनाया, ठीक है, और यहाँ पर जो है हमने दो बीच में एक भाग कर दिया, तो इसमें जैसे मान लीजिए कि मान लीजिए ये हमारा बड़ा भाग है और ये छोटा भाग है, तो जो छोटा भाग है उससे बनने वाला कोण जो होगा वो बड़ा होगा, और जो बड़ा भाग है उससे बनने वाला कोण जो होगा वो छोटा होगा। तो यही जो है वृत्त के बारे में कुछ चीज़ें बताई गई हैं। तो अब हम जो है इससे कुछ questions को सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं इस चैप्टर का। सबसे पहला प्रश्न है हमारा बहुविकल्पी है कि तीन असमान भुजाओं वाले त्रिभुजों को हम क्या कहते हैं। तो ऑप्शन दिया है समबाहु, विषमबाहु, समकोण की न्यून कोण। तो आपको भी पता है कि हम जो है इस जब असमान भुजाएं होती हैं तो उस प्रकार के त्रिभुज को हम विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। अभी अभी मैंने ये क्वेश्चन बताया है, अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा है इसके बारे में। फिर अगला यहाँ पे प्रश्न है कि तीनों समान भुजाओं वाले त्रिभुजों को क्या कहते हैं। जब भुजाएं समान होंगी तो हमको पता है क्या हो कहते हैं उसे, समबाहु कहते हैं, क्योंकि सभी भुजाएं क्या उसकी समान है।
तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और दो समान भुजा वाले त्रिभुज को क्या कहते हैं? और जब समान भुजाएँ होंगी और दो समान होंगी तो उसे हम समद्विबाहु कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और प्रत्येक न्यून कोण वाले त्रिभुज को क्या कहते हैं? तो जिनका न्यून कोण होगा तो ऐसे त्रिभुज को हम क्या बोलेंगे? न्यून कोण त्रिभुज बोलेंगे। और समद्विबाहु समकोण त्रिभुज में दो कोणों का योग कितना होता है? तो जैसे कि यहाँ पर बोला गया है कि समद्विबाहु समकोण त्रिभुज है, ठीक है, जिसमें जो है दो भुजाएँ, आपको पता है कि समकोण त्रिभुज क्या होता है हमारा। समकोण त्रिभुज ऐसा होता है, यानी एक भुजा क्या होती है, नब्बे नब्बे होती है, यानी बाकी जो दो भुजाएँ होती हैं वो क्या होती है, उनका एडिशन जो होता है, वो जो योग होता है वो क्या होता है, नब्बे होता है, यानी कि कोण ए प्लस कोण सी जो होगा उसका योग जो होगा नब्बे होगा। और बोल भी दिया है कि दोनों समद्विबाहु हैं, अगर ये दोनों दोनों समान भुजाएँ वाली हैं, समान बाहु वाली हैं, तो इसकी वजह से इनका योग नब्बे होगा, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। फिर बोला है कि आयत का प्रत्येक कोण कैसा होता है, नब्बे होता है कि एक सौ अस्सी की दो सौ सत्तर की तीन सौ साठ। तो हमने अभी अभी पढ़ा कि प्रत्येक कोण का जो मान होता है आयत में नब्बे होता है और सभी का योग चारों का तीन सौ साठ होता है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ पे। फिर ऐसे ही अगला प्रश्न है यहाँ पे बोला है कि वर्ग की प्रत्येक भुजा कैसी होती है, बराबर की असमान की समांतर। तो अभी अभी हमने ये चीज़ पढ़ा है कि वर्ग की जो प्रत्येक भुजाएँ होती हैं वो बराबर होती हैं, तभी तो वर्ग और आयत में यही एक अंतर है जो हमें बताता है कि ये वर्ग है और ये आयत है, नहीं तो वर्ग और आयत तो लगभग बराबर ही होते हैं यहाँ पे। और वृत्त के केंद्र, वृत्त के अंदर स्थित बिंदु को हम क्या बोलते हैं, तो वृत्त में जब अंदर स्थित कोई बिंदु होता है तो इसके केंद्र के अलावा कोई दूसरा बिंदु हो ही नहीं सकता, तो वृत्त का केंद्र होगा। वृत्त का माप क्या कहलाता है, अगर हम वृत्त की माप कर रहे हैं तो उसको हम वृत्त की परिधि कहते हैं। अभी हमने लास्ट टाइम में अभी अभी हमने जो है इस चीज़ को पढ़ा कि जब कभी हम अगर कोई वृत्त है उसकी अगर हम माप पढ़ रहे हैं, यानी उसके चारों ओर का हम एरिया समझ रहे हैं, तो यानी हम वृत्त की परिधि के बारे में पढ़ रहे हैं। और अर्धवृत्त में बना कोण क्या होता है, समकोण होता है। देखिए अभी अभी हमने ये चीज़ पढ़ा भी है और ये एक तरह का प्रमेय होता है कि जो अर्धवृत्त होती है, ये हमारी जो ये हमारी अर्धवृत्त है, इस पे बनने वाला जो भी कोण होता है वह समकोण होता है। और किसी भी बंद आकृति की परिसीमा की लंबाई क्या कहलाती है, अगर कोई आकृति मान लीजिए हमारी बंद आकृति है तो उसकी जो भी परिसीमा की लंबाई होती है, जैसे मान लीजिए कोई भी आकृति यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, वो हमारा आयत भी मतलब वर्ग हो सकता है, आयत हो सकता है, वृत्त हो सकता है, त्रिभुज हो सकता है, कोई भी आकृति है, अगर इसकी बंद आकृति है और इसकी परिमा इसकी मतलब परिसीमा की बात करें तो इसको हम परिमाप कहते हैं। अभी अगला आपका चैप्टर जो है वो इसी से रिलेटेड है। तो किसी आयत की अगर भुजाएँ इतनी और इतनी है तो उसके विकर्णों की लंबाई क्या होगी, ये आपका क्वेश्चन है। तो चलिए इसे सॉल्व कर लेते हैं।
तो जैसे कि मान लीजिए ये आपका क्या है, आयत है, ठीक है। संलग्न भुजाएँ यानी उसकी आमने सामने की भुजा, मान लीजिए ये आमने सामने ये वाली और ये वाली, ठीक है, ये ए, ये बी और ये सी और ये डी। तो उसकी विकर्ण की लंबाई पूछा है, यानी ये चीज़ आपको पूछा गया है, ठीक है, ये चीज़ ए डी पूछा है। तो अगर आपको ए डी निकालना है तो कैसे निकालेंगे, आप देख रहे हैं ये हमारा एक पाइथागोरस यहाँ पर लगेगा, क्योंकि ये जो बन रहा है हमारा एक समकोण त्रिभुज बन रहा है और समकोण त्रिभुज में जो है वो पाइथागोरस लगता है और इसे हम पाइथागोरस कहते हैं। यानी अभी हमने ये चीज़ पढ़ी कि इसमें जो बड़ी भुजा होती है उसका जो योग होता है, मतलब उसका जो स्क्वायर होता है वो अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। यानी ए सी स्क्वायर प्लस यहाँ पर क्या हो जाएगा, डी सी का स्क्वायर। तो ए सी का स्क्वायर मतलब ए सी का मतलब यहाँ पर क्या है हमारा, यहाँ पर तीन है इसका स्क्वायर, और डी सी मतलब यहाँ पर क्या है, चार का स्क्वायर है। तो ऐसे ही ये जो है स्क्वायर है, इसको इधर सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। ए डी का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर क्या होता है, नौ होता है, चार का स्क्वायर क्या होता है, सोलह, यानी कि सोलह और नौ पच्चीस हो गया। तो अब ये जो ए डी है इसका जब स्क्वायर जाएगा इधर तो ये अंडर रूट हो जाएगा, और पच्चीस का जो अंडर रूट होता है वो क्या होता है, स्क्वायर रूट पाँच होता है। तो पाँच जो है ये क्या हो जाएगी, ये जो विकर्ण होगी इसकी भुजा की लंबाई जो ए डी की बराबर क्या हो जाएगी, फाइव सेंटीमीटर। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न बोला है कि त्रिभुज के तीन कोणों का मान क्या होता है। तो तीनों कोणों का मान जो होता है वो 180 डिग्री होता है। अगर कोई त्रिभुज है और उसके तीन कोण दिए हैं तो उनका जो मान होता है वो 180 होता है, और अगर चार भुजाएँ होती हैं तो उनका मान 360 होता, जैसे वर्ग, आयत वगैरह। और किसी वृत्त का व्यास उसकी त्रिज्या के क्या किसके बराबर होता है, उसके बराबर होता है कि दो गुना होता है कि तीन गुना होता है कि कोई भी नहीं होता। तो अभी अभी ये चीज़ हमने पढ़ी कि ये जो हमारी वृत्त होती है इसका जो व्यास होता है वो त्रिज्या का क्या होता है, दो गुना होता है, तो इसलिए यहाँ पर दो गुना हो जाएगा व्यास। और यदि वर्ग की एक भुजा इतनी हो दी गई है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो अगर आपको ये फॉर्मूला नहीं पता है तो मैं बता देती हूँ कि अगर वर्ग की भुजा दी है तो क्योंकि वर्ग की एक भुजा दी है तो यानी सभी भुजाएं क्या होती, बराबर होती, चारों भुजाएं वर्ग की। तो एक भुजा अगर इतनी दे दी है यानी कि इसका जो क्षेत्रफल होगा वो क्या हो जाएगा, इसका क्षेत्रफल होता है ए स्क्वायर यानी भुजा का स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर क्या हो जाएगा, चार, तो चार सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। तो इस तरह से जो है ये questions हमने सॉल्व किए हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे previous year के questions को। तो अब हम सॉल्व करेंगे previous year के questions को, जो कि चैप्टर इलेवन का है। यहाँ पर हम इसको सॉरी चैप्टर ट्वेल्व का है। तो चलिए इसी को हल करते हैं। इस चैप्टर से मान लीजिए कि हर साल बहुत क्वेश्चन बनते हैं और लगभग जो है क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में बनते हैं। तो चलिए प्रश्न को सॉल्व करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि यहाँ पर बोला है कि एक क्या है, आयत की लंबाई और चौड़ाई दी गई है, तो इसके चारों ओर तार लगवाने के लिए कितने मीटर तार की आवश्यकता होगी। यानी हमें क्या बोला गया है, पहले जो बोला है उसे हम सॉल्व कर लेते हैं। एक आयत है और उसकी लंबाई कितनी दी गई है यहाँ पर, उसकी लंबाई दी है 110 मीटर और चौड़ाई दी गई है 40 मीटर। और आपको पता है आयत की चारों भुजाएँ जो होती हैं, आमने सामने की जो भुजा होती है बराबर होती है, तो 110 ये भी हो जाएगा और 40 ये भी हो जाएगा। तो अगर ये दोनों बराबर हैं तो इसमें जो है चारों ओर तार लगवाने के लिए कितना मीटर तार लगेगा, तो यहाँ पर जो है हमें इसका क्या निकालना है, आयत का परिमाप निकालना है। तो आयत का अगर हम परिमाप निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, यहाँ पे, यहाँ पर जो है आयत का परिमाप निकलेगा, यानी 40 प्लस 110 प्लस 40 और ये प्लस 110। अब इन सभी को जब हम ऐड करेंगे तो यहाँ पर जो आंसर आ जाएगा आपका 300 मीटर। तो ये जो 300 मीटर होगा इसे आप अभी जब जोड़ेंगे तो 300 आएगा। तो यही क्या है, इसको बनवाने के लिए इतना मीटर तार की क्या होगी, आवश्यकता होगी। तो ऐसे ही हमारा जो है अगला प्रश्न दिया है कि वृत्त की सहायता से किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंड को हम क्या कहते हैं। तो अगर हम वृत्त की सहायता से जो है, जैसे मान लीजिए कि हमारी वृत्त है, ठीक है, इसकी सहायता से हम कोई भी दो बिंदु को मिला रहे हैं। इसने ये नहीं बोला कि हम जो है केंद्र को लेकर मिला रहे हैं, हम केंद्र को छोड़ के भी मिला सकते हो, केंद्र को लेकर भी। तो अगर के, यहाँ पर केंद्र की जब बात नहीं करता है तो इसका मतलब है इसने जो है किसके बारे में बोला है, जीवा के बारे में बात किया है। यानी कि जो भी होगा यहाँ पे, यानी वृत्त की सहायता से किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को हम जीवा बोलते हैं। अगला प्रश्न है कि एक खेल के मैदान में दिया गया है जिसमें जो लंबाई है इतनी है और चौड़ाई इतनी है, तो उसके चारों ओर कितना लंबा तार लगेगा। तो खेल का मैदान है तो खेल का मैदान कुछ आयताकार ही होगा यहाँ पर, तभी इसने लंबाई और चौड़ाई दी है, क्योंकि वर्गाकार होता तो सिर्फ एक भुजा देता, क्योंकि वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती हैं। तो यहाँ पर आयताकार होगा, तो अगर लंबाई उसकी 110 है और चौड़ाई उसकी 40 है तो चारों ओर कितना तार लगेगा। और ये भी प्रश्न आपका 2015 में ही आया है। तो आप देख रहे हैं दोनों प्रश्न लगभग सेम है, यहाँ पर जो नंबर है वो भी सेम है, बस प्रश्न बोलने का तरीका बदल गया। तो 110 ये भी हो जाएगा और 40 ये भी हो जाएगा। तो इसको चारों ओर कितना लंबा तार लगेगा, तो उसको लगवाने के लिए इसका परिमाप निकालना पड़ेगा, यानी कि 110 प्लस 40 प्लस 110 और प्लस 40, तो ऐड करेंगे तो 300 मीटर यहाँ पे क्या लगेगा, इसका तार लगेगा। फिर बोला है कि प्रकार की सहायता से, गोला प्रकार से 3.4 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए और इसका व्यास भी ज्ञात कीजिए। तो अगर हमें पहले इसका जो भी त्रिज्या खींचनी है, यानी हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, ये जो 3.4 सेंटीमीटर है यहाँ पर, यो ये वाला जो पॉइंट है आपका, ये ये वाला जो है इसे हम 3.4 कहते हैं। तो यहाँ पर जो ये जो 3.4 है इस इतनी माप का हमें क्या करना है, एक आ, मतलब त्रिज्या खींचनी है, ठीक है, मतलब त्रिज्या का हमें एक वृत्त बनाना है। तो ये जो है हमारा ये वाला पोर्शन जो होगा ये 3.4 होगा। तो चलिए पहले हम यहाँ पर 3.4 जो है एक आ, इतने सेंटीमीटर पहले खींच लेते हैं, फिर उतना ही माप ले लेंगे तो एक त्रिज्या बन जाएगी। तो ये हो गया यहाँ से लेके यहाँ तक का, तो इतना माप ले लिया हमने, ठीक है। ये 3.4 सेंटीमीटर है। अब इसको हम जो है इस गोला प्रकार को जो है इसी के बराबर ले लेते हैं। तो ये हो गया इतना, ठीक है, तो इतना हमारा बन गया। तो बोला है कि इतनी ही त्रिज्या का क्या करना है, हमें वृत्त खींचना है। तो हमें जो है इसकी त्रिज्या दी गई है और बोला है कि साथ ही इसका हमें व्यास भी ज्ञात करना है। तो हमें इसकी सिर्फ त्रिज्या दी गई है, तो हमें इसकी अगर त्रिज्या दी गई है तो यानी कि इधर भी उतना ही होगा और इधर भी उतना ही होगा। तो इसका जो है हमें ऐसे करके एक गोला बनाना है, यानी सॉरी एक वृत्त बनाना है। और बोला है कि इसकी जो ये त्रिज्या है वो कितनी है, ये 3.4 सेंटीमीटर है। तो व्यास कितना होगा इसका, जो इसका व्यास होगा वो क्या होगा, two into three point four centimetre, यानी कि कितना हो जाएगा, फोर टू ज़ा एट और थ्री टू ज़ा सिक्स, तो सिक्स पॉइंट एट सेंटीमीटर क्या हो जाएगा, इसका व्यास हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा ये बीटीसी 2015 में दूसरी बार जब पेपर हुआ था तो उसमें आया था कि एक त्रिभुज है, उसकी कुछ भुजाएँ दी गई हैं, तीन भुजाएँ, और उसमें बोला है कि इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। हमने अभी आपको बताया कि जब त्रिभुज की तीन भुजाएँ दी गई हों और तीनों अलग-अलग हों तो वहाँ पर हम क्या निकालते हैं, वहाँ पर हम सबसे पहले परिमाप निकालते हैं, यानी एस की वैल्यू निकालते हैं। तो एस मतलब यहाँ पर जो भी भुजाएँ दी गई हैं, ए की वैल्यू दी है एट सेंटीमीटर और बी की दिया गया है यहाँ पे पंद्रह सेंटीमीटर और सी जो है वो यहाँ पर सत्रह सेंटीमीटर दिया गया है। तो हम निकालेंगे जब A plus B plus C upon two, तो ए मतलब यहाँ आठ प्लस पंद्रह प्लस सत्रह बटे दो। फिर जब इसको हम जब ऐड करेंगे तो टोटल जो आएगा वो फोर्टी हो जाएगा। तो फोर्टी अपॉन टू यानी कि ट्वेंटी सेंटीमीटर इसका परिमाप हो गया। तो इसीलिए हम यहाँ पर जो है जब त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे तो वो हमारा आएगा, इसे हम डेल्टा बोलते हैं, ये आएगा, फॉर्मूला होता है under root of S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। अभी मैंने आपको ये फॉर्मूला बताया है, ठीक है। तो ये हो गया ट्वेंटी, एस का मतलब twenty minus eight, twenty minus fifteen और ट्वेंटी माइनस सेवनटीन। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो गया ट्वेंटी, ट्वेंटी माइनस एट यानी ट्वेल्व, ये हो गया फाइव और ये हो गया कितना थ्री। तो अब यहाँ पर जो है इस पे देखेंगे तो ये हो जाएगा फाइव इंटू फोर, ये हो जाएगा फोर इंटू थ्री ट्वेल्व को मैंने जो इस, जो है सबको मैंने तोड़ दिया, यहाँ पे गुणा नहीं किया है हमने, ठीक है। गुणा करने से क्या हो जाता है कि जो क्वेश्चन होता है वो थोड़ा टफ बन जाता है। तो अब यहाँ पर देख रहे हैं सबका पेयर मिल गया, ठीक है। फाइव का मिल गया तो यानी फाइव इंटू फाइव मिल गया हमें, फोर इंटू फोर मिल गया और थ्री इंटू थ्री मिल गया। तो आपको पता है कि जब कभी भी अगर अंडर रूट में होता है और सबका अगर वहाँ पर हमको जो है अगर पेयर मिल जाता है तो उन सब में से एक एक वैल्यू बाहर आ जाती है और अंडर रूट हट जाता है। तो यहाँ से एक पाँच निकाल लेते हैं, इसमें से एक चार और इसमें से एक तीन, यानी ये हो जाएगा कितना, बीस इंटू तीन, यानी कि तीन दूनी छः, साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्या हो जाएगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर क्या है हमारा एक त्रिभुज का क्षेत्रफल हमने ज्ञात कर लिया। अगला प्रश्न है कि किसी वृत्त के व्यास और त्रिज्या में संबंध को लिखना है। ये 2016 में आया है। तो वृत्त का जो व्यास होता है वो क्या होता है, दो गुणे त्रिज्या होती है। यही क्या है, उनके बीच में एक रिलेशन होता है। फिर अगला प्रश्न है कि यदि किसी चतुर्भुज की चारों भुजाएँ बराबर हों और प्रत्येक कोण 90 डिग्री का हो तो ऐसे चतुर्भुज को हम क्या कहते हैं। तो अभी अभी हमने इस चीज़ को पढ़ा है, तो आप इसका आंसर पहले आप मन में सोचिए कि इसको हम क्या कहते हैं, तो, तो फिर हम इसका आंसर आपको बताते हैं। तो ऐसे चतुर्भुज को हम क्या बोलते हैं, वर्ग बोलते हैं। हमने अभी पढ़ा था। और अगर ये चारों भुजाएँ ना बोल करके बोल देता कि आमने सामने की भुजाएँ बराबर हो हैं, तो ये ऐसे चतुर्भुज को हम क्या बोलते हैं, इस प्रकार के चतुर्भुज को हम कहते हैं आयत। तो यहाँ पर जो होगा हमारा आंसर क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा। तो इसी प्रकार जो है अगला प्रश्न हम देखते हैं। तो आप ऐसे लिख सकते हैं या तो फिर इसमें ऐसे लिख दीजिएगा कि इस प्रकार के चतुर्भुज को हम वर्ग कहते हैं। हमसे अगला प्रश्न कहा है कि 7.2 सेंटीमीटर व्यास का एक वृत्त खींचिए और इसकी त्रिज्या भी ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि अगर इसने व्यास बोल दिया है, कितना है यहाँ पे हमारा 7.2 सेंटीमीटर है, तो इसकी त्रिज्या क्या हो जाएगी, क्योंकि जब व्यास उसका दो गुना है तो त्रिज्या व्यास की आधी होती है, तो इसका आधा करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स और टू सिक्स सिक्स ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा। तो थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर क्या हो जाएगी, इसकी त्रिज्या हो जाएगी। तो हमें यहाँ पर थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर त्रिज्या का यहाँ पर एक आ, मतलब कि गोला बनाना है, तो इसका वृत्त मतलब वृत्त खींचना है। तो थ्री पॉइंट सिक्स यहाँ पे कहाँ पे होगा हमारा, थ्री पॉइंट सिक्स जो होगा हमारा इस जगह पे होगा। ये जो हमारी इस वाली पॉइंट है, ये वाली जो पॉइंट है थ्री पॉइंट सिक्स, यहाँ फाइव से ज़्यादा जो जा रही है इसी को कहते हैं, ये थ्री पॉइंट सिक्स है। तो यहाँ पर एक हम पहले लाइन खींच लेते हैं थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर का। तो यहाँ पर हमने एक जो है थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर खींच लिया है। तो अब हमें ये इसी त्रिज्या का जो है माप लेना है और इसी त्रिज्या का हमको क्या बनाना है, एक आ, गोला मतलब वृत्त बनाना है। तो पहले तो हम इसकी माप ले लेते हैं। आ, ये हो गया, ठीक है। तो अब जो है जब हमने इसकी माप ले ली तो अब हमको क्या करना है, इसी माप का एक वृत्त बनाना है यहाँ पे। तो हमने जो है ये जो बनाया, ये क्या है हमारा वृत्त बन के रेडी हो गया। तो अब यहाँ पर जो है इसमें हम लिख देते हैं ऐसे ही, ये पूरा हमारा क्या है, इसमें दिया था क्वेश्चन में ऑलरेडी कि ये पूरा जो व्यास है ये 7.2 सेंटीमीटर का है हमारा व्यास। तो अगर ये 7.2 है तो ये वाला जो हिस्सा है यहाँ से लेके यहाँ परिधि तक का, ये हमारा क्या है 3.6 सेंटीमीटर है और यही हमारी क्या है त्रिज्या है। तो ये हमारा वृत्त बन के रेडी हो गया। अगला प्रश्न है यहाँ पे हमसे बोला है कि यहाँ पर जो है एक आयत की भुजाएँ दी गई हैं और इसका परिमाप ज्ञात करना है। तो पहले तो इसमें चित्र बना लेते हैं। तो ये इसमें एक डायग्राम बना है, बोला है कि इसका परिमाप ज्ञात करना है। तो अगर ये तीन है तो ये भी तीन हो जाएगा और ये अगर नौ है तो ये भी नौ सेंटीमीटर हो जाएगा। तो आपको पता है कि आयत का परिमाप मतलब इसके चारों ओर की माप हमें ज्ञात करनी है। तो इसका परिमाप जो है आप चाहें तो ऐसे भी निकाल के कर सकते हैं कि three plus nine plus three plus nine और ये सब जब ऐड हो जाएगा तो कितना हो जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो ऐसे भी निकाल सकते हैं, या फिर आयत के परिमाप का एक फार्मूला होता है, क्योंकि यहाँ पर दो बार लंबाई और दो बार चौड़ाई आई है, यानी कि दो लंबाई प्लस दो चौड़ाई, यानी कि दो कॉमन ले लेंगे तो एल प्लस बी। इस वाले फॉर्मूले में भी अगर हम रखेंगे तो भी हमारा वही आंसर आएगा। तो अब यहाँ पर जो है इसको देखेंगे तो ये दो हो गया और ये बारह और ये हो गया चौबीस सेंटीमीटर। तो इस तरह से परिमाप यहाँ पर निकाल लिया हमने आयत का। फिर बोला है कि तल पर स्थित किन्हीं दो बिंदुओं से होकर जाने वाली कितनी रेखाएँ खींची जा सकती हैं। तो अगर मान लीजिए कोई तल है, उस पर कोई दो बिंदु स्थित है, ठीक है, ये हमारा मान लीजिए कोई एक प्लेन है, एक प्लेन है, ठीक है, उस पर कोई अगर दो बिंदु स्थित है तो उससे अधिकतम जो होगी सिर्फ और सिर्फ एक ही रेखा खींची जा सकती है। तो इसलिए जो है केवल एक रेखा खींची जा सकती है, जा सकती है। तो बस यही हमारा जो होगा आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा 2018 में आया है इस चैप्टर से कि एक आयताकार गत्ते का क्षेत्रफल दिया गया है और इसकी लंबाई दी है, तो इसकी चौड़ाई ज्ञात करनी है। तो मान लीजिए कि ये हमारा क्या है, एक आयत है, ठीक है, ये आयत है और इसका जो है एक लंबाई दे दी गई है तेरह सेंटीमीटर और इसका क्षेत्रफल हमें पता है, तो हमें ये निकालना है, बी की वैल्यू फाइंड करनी है। वैसे तो ये जो क्वेश्चन है हमारा ये अगले चैप्टर से भी कह सकते हैं कि अगले चैप्टर जो हमारा परिमाप है उस चैप्टर का भी होगा, या फिर कह सकते हैं कि इस चैप्टर से भी है। तो अगर आपने दोनों चैप्टर अच्छे से पढ़ा है तो आप इसको आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर जो है हमारा, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो अगर इसमें आपको पता है कि आयत का जो आ, मतलब आयत का जो क्षेत्रफल इसमें दिया गया है वो कितना दिया गया है, 117 सेंटीमीटर दिया गया है। और आपको पता है आयत का जो भी क्षेत्रफल होता है वो लंबाई गुणे चौड़ाई होती है। तो अगर एक सौ सत्रह उसका दिया है, लंबाई दे दी गई है तेरह, तो आपसे जो है चौड़ाई पूछी गई है, तो चौड़ाई कैसे निकलेगी, यहाँ पर निकालेंगे तो एक सौ सत्रह बटे तेरह, तो यानी कि जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो तेरह नवा एक सौ सत्रह होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा नाइन सेंटीमीटर। तो इस तरह से इसकी जो चौड़ाई आ गई वो कितनी आ गई, नौ सेंटीमीटर हो गई। अगला प्रश्न हमारा जो कि इस चैप्टर से आया है 2019 में, बोला है कि यहाँ पर जो हमारा चित्र दिया गया है तो नीचे दिए गए चित्र में निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इसमें तीन त्रिज्याओं के नाम लिखने हैं, तीन जीवाओं के नाम लिखने हैं और वृत्त का व्यास क्या है वो लिखना है और वृत्त का केंद्र क्या है हमें वो बताना है। तो हम अगर सबसे पहले ए वाले की बात करें तो इसमें तीन त्रिज्याएं कौन-कौन सी हैं हमारी। एक तो ये त्रिज्या है जो केंद्र से लेकर परिधि के बीच में होती है, तो ओ सी है एक त्रिज्या, ठीक है। दूसरी त्रिज्या जो इस केंद्र से इस परिधि के बीच में है तो ये ओ ए, ओ ए है, और तीसरी त्रिज्या यहाँ से लेके इस परिधि तक है यानी ओ बी है। तो ओ सी, ओ ए और ओ बी क्या है, इसकी तीन त्रिज्याएं हैं। फिर तीसरा अगला प्रश्न है कि तीन जीवाओं के नाम बताने हैं। आपको पता है कि जीवा क्या होती है, जो एक परिधि से दूसरे परिधि के बीच में हो और यह वृत्त के केंद्र से भी होके जा सकती है। तो सबसे बड़ी अगर हम जीवा की बात करें तो यहाँ पर सबसे बड़ी जीवा तो उसका जो व्यास है वही है, यानी ए सी जो है सबसे बड़ी जीवा है। दूसरी जो जीवा है यहाँ पर क्या है, ए बी है, एक परिधि से दूसरी परिधि के बीच में, और तीसरी जो जीवा है वो यहाँ पे क्या है हमारी बी सी है। तो अगला बोला है कि वृत्त के व्यास का क्या नाम है। यहाँ पर व्यास क्या है हमारा, यहाँ पर जो व्यास है उसका नाम है ए सी। और अगला बोला है कि वृत्त का केंद्र बताइए, तो इसमें वृत्त का केंद्र यहाँ पर क्या दिया गया है, ओ दिया गया है। तो इस तरह से जो है ये वृत्त का केंद्र हमने जो है निकाल दिया। तो यहाँ पर जो है हमारा या तो ये भी हो सकता है या फिर ए ओ सी भी हम कह सकते हैं कि वृत्त का केंद्र है। तो ये है हमारे इस प्रश्नों का उत्तर। तो इस चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चन बने हैं, हर साल बनते हैं और अगले साल भी बनेगा ही। मतलब अब नेक्स्ट जो भी 2020 में पेपर होगा या 21 में जो भी होगा, लॉकडाउन के बाद जब भी पेपर हो तो वो जो भी पेपर होगा फर्स्ट सेमेस्टर में इस चैप्टर से क्वेश्चन तो ज़रूर बनेगा। तो आप इस चैप्टर को ध्यान से पढ़ लीजिएगा। तो आई होप आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको वीडियो समझ में आएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching.